आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग John Milton है वो स्टार्ट कर रहे हैं, तो हम 50 एमसीक्यू हैं वो John Milton के ऊपर ही लेके आएंगे। तो आज फर्स्ट पार्ट है उसका, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है आज, फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following poem is known as the Milton's last wholesome poem. तो मिल्टन की लाइफ के लाइफ में एक हॉर्सन पीरियड भी होता है, तो उस टाइम में ये पोएम लिखी जाती है। हॉर्सन पीरियड में लास्ट पोएम है वो कौन सी लिखी गई है वो इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा option A Lycidas. Next question की तरफ चलते हैं। Paradise Lost was finished in the year of, तो जो पैराडाइज लॉस्ट है वो किस साल में लिखकर जो है वो तैयार हुई थी? तो राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी 1665 में। आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, ये लिख जो इसका मतलब लिख के जो तैयार हुई थी वो 1665 में हुई थी, लेकिन पब्लिश हुई थी 1667 में, तो डेट में कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे फिनिश्ड वर्ड आया है तो डेट 1665 ही माना जाएगा और पब्लिश्ड वर्ड आएगा तो 1667 होगा। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Samson Agonistes was published in, तो ये पब्लिश कब हुई थी? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा 1672 में सैमसन एगोनिस्ट है ये पब्लिश्ड हुई थी, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, On His Blindness was written in the year of, तो जो ऑन his blindness है ये लिखी कब गई थी? तो राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी 1652 में, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, What is the meaning of El Allegro, तो एल एलेग्रो का मतलब क्या होता है? तो राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा option A a happy man, a happy man L Allegro का मतलब होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइसीडाट सॉरी लाइसीडास कमेमोरेट, तो लाइसीडास में किस किसके बारे में जो है वो कमेमोरेट किया गया है? तो राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा option D Edward King. Edward King है ये John Milton के John Milton के फ्रेंड थे, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following time period is known for the controversial pamphlets and sonnets in Milton's life, तो इनमें से कौन सा टाइम पीरियड है जो कंट्रोवर्शियल पैम्फलेट्स और सोनेट्स के लिए जाना जाता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर आपका हो जाएगा 1640 से 1660 तक, ऑप्शन बी, ये आपका कंट्रोवर्शियल टाइम पीरियड था पैम्फलेट्स और सोनेट्स के लिए, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Ode on the Morning of Christ Nativity is written in the, तो ये कब लिखी गई थी? तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा 1629 में, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। Ode on the Morning of Christ Nativity है ये 1629 में ये लिखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I think it is a comparable the noblest piece of lyric poetry in any modern language, who said these lines about Ode on the Morning of Christ Nativity, तो इस इसके संदर्भ में ये लाइन है वो किसने बोली है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है L'Allegro was written in the year of, तो जो एल एलेग्रो है वो किस ईयर में लिखी गई है? तो 1631 में लिखी गई है। देखिए हम John Milton कवर करेंगे तो उसमें इजी टफ सारे प्रकार के सवाल हैं वो लेंगे, तो हम एक तरफ से इसमें चल रहे हैं तो सारे जो इम्पोर्टेंट पे जो फैक्ट हैं वो पूछे जा सकते हैं या जो लिखने की डेट है या पब्लिश होने की डेट है पूछी जा सकती हैं, वो सारे कवर करेंगे। तो ये John Milton से रिलेटेड फर्स्ट वीडियो था, इसके बाद और भी वीडियो आएंगे तो आप उनको फॉलो ज़रूर करें। और अगर आपको हमारे वीडियो से ज़रा भी लाभ हुआ है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आप बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन है वो तुरंत मिल जाए। और वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी ज़रूर करें। Thank you. और हाँ, एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात, अगर आपको S P Bakshi से जो वोकैब है वो कंप्लीट करनी है तो आप हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है वो ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ पे अभी S P Bakshi है वो कवर की जा रही है, वो कंप्लीट हो जाएगी तो उसके बाद सोचते हैं ग्रामर शुरू करेंगे या नॉर्मल लो है वो स्टार्ट करेंगे, तो आप वो ग्रुप है वो ज़रूर ज्वाइन कर लें। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।